Hello friends, welcome back to my channel. My name is ankur mendiratta. दोस्तों आज बहुत तगड़ी न्यूज आई है dunki को लेकर। बहुत से लोगों को पता लग गया होगा, पर फिर भी हम बताएंगे, अपने तरीके से बताएंगे। सबसे पहले आपको बताऊं कि dunki डे 21 के ऊपर कितना लेकर आ सकती है वो बात करते हैं। उससे पहले ही बता दूं कि डे 20 के ऊपर कितना आया, वो आया 1.40 करोड़ और यही मेरी प्रिडिक्शन थी। डे 21 के ऊपर कितना लेकर आ सकती है, मतलब प्रिडिक्शन करते हैं। सबसे पहले सीधा चलते हैं कोलकाता, 165 शोज है, 9.67% की ऑक्यूपेंसी है। बैंगलोर 169 शोज है, 9% की ऑक्यूपेंसी है। पुणे 95 शोज है, 8.33% की ऑक्यूपेंसी है। दिल्ली एनसीआर भाई 649 शोज में eight, 9.33% occupancy and Mumbai 367 shows के अंदर 12% की ऑक्यूपेंसी है। ये तो हो गया ऑक्यूपेंसी का हाल। ओवरऑल अगर बात करूं तो मॉर्निंग 7.9, आफ्टरनून 10.63 एंड इवनिंग 11% की ऑक्यूपेंसी है। डे 21 के ऊपर ये ऑक्यूपेंसी और इतनी कड़कती ठंड में बहुत बढ़िया है। अब कितना लेकर आ सकती है वो बताऊं, 1.20 से 1.30 करोड़ लेकर आ सकती है। ये तो हो गई रोजाना की बातें। अब करते हैं Breaking News वाली बात। हां, जो लोग सोच रहे हैं dunki जा रही है ऑस्कर में, वो भी इंडिविजुअल, कहने का मतलब है प्रोड्यूसर्स मेकर्स जो है अपने खर्चे के ऊपर भेज रहे हैं मेन कैटेगरी के अंदर। मेन कैटेगरी क्या होती है? जहां सारा कमर्शियल सिनेमा होता है। मेन कैटेगरी ये डॉक्यूमेंट्री नहीं, एक पूरे कैटेगरी के अंदर जाने वाली। जैसे हम अपन अगर आप देसी लैंग्वेज में समझाऊं तो वो भाई कमर्शियल सिनेमा है जहां पर इसके साथ सारी फिल्में कंपीट करेंगी इंटरनेशनल कैटेगरी के अंदर, क्योंकि वहां पर और भी देशों से फिल्में आती हैं। अब क्या है, ये इंडिविजुअल जाने से क्या होता है? इंडिविजुअल जाने से मतलब मेकर्स को सारा खर्चा खुद करना पड़ता है, सारा फॉर्म भरना, सबमिट करना, डॉक्यूमेंट्स, उसके बाद वहां पर जूरी के साथ टाई अप करना, उनको अपनी फिल्म दिखाना। आपको मैं बता दूं प्रोसेस क्या होता है OSCARS का, ये मैं बहुत पुरानी बात बता रहा हूं। जब लगान गई थी, मान लो जूरी मेंबर है 400, तो इनका क्या प्रोसेस होता है, आपको सारे जूरी मेंबर से परमिशंस लेनी होती है, मतलब कि आपको अपॉइंटमेंट लेना होता है और उनको अपनी फिल्म दिखानी होती है। जितने ज्यादा जूरी मेंबर्स को आप अपनी फिल्म दिखा पाएंगे उतना ज्यादा आपकी फिल्म के चांसेस हो जाते हैं अवार्ड लाने के। ये प्रोसेस उस वक्त का है जब लगान गई थी। अब प्रोसेस चेंज हो गया हो तो मुझे नहीं पता, कहीं बीच में आकर ये मत कूदना तुझे पता ही नहीं है, तू अप टू डेट नहीं है। मैं फिर बोल रहा हूं, ये लगान तक जब आई थी ना तब ये ऐसा प्रोसेस होता था। अब आजकल फैशन बन गया है इंडिविजुअल भेज दो, जैसे पिछले बार कांतारा को भी भेजा था।
और भी बहुत फिल्में गई थी। तो ये कोई वो वाली बात है। अच्छा, इससे क्या होता है, फिल्म को हाइप मिलती है, फिल्म की इज्जत बढ़ती है, रिस्पेक्ट बढ़ती है, क्योंकि जो लोग अभी भी थिएटर में देखने नहीं गए हैं ना, वो अब ओटीटी पर आएगी तो 100% वो देखेंगे। और एक चीज और बता दूं, dunki का जो टॉपिक है रिलेटेबल टॉपिक है, वो जो अंग्रेज है, फिरंगी है, इस फिल्म के साथ भाई सब रिलेट करेंगे। क्यों, क्या है, dunki मारकर विदेशों में जाना। अब OSCARS कहां होते हैं, अमेरिका के अंदर होते हैं, तो वहां वाला जो रूट होता है वो मैक्सिको वाला रूट होता है, पर dunki जो थी ये थी यूएस कनाडा वाला, ये कनाडा वाला रूट था, जो भाई साहब दुबई वुबई ईरान वीरान होकर जाते थे। दोनों रूट अलग हैं, पर रिलेटेबल टॉपिक है, क्योंकि अमेरिका के अंदर भी बहुत से लोग dunki मारकर पहुंचते हैं, सेम यही चीज है। तो इस फिल्म के चांसेस हैं आगे बढ़ने के। अब डिपेंड ये करता है रेड चिलीज कैसे इसको प्रेजेंट करती है, जूरी तक पहुंचाती है। जितना ज्यादा जूरी तक ये फिल्म पहुंचेगी उतना ज्यादा इस फिल्म की चांसेस होंगे लेकर आने की। होप फॉर द बेस्ट, देखते हैं क्या होगा। पर इतना कह सकता हूं, ये जो भी हो रहा है ये सब चीजें बहुत बड़ी अचीवमेंट है, इसको कहते हैं ग्रेट अचीवमेंट। इतना तो मैं कहना चाहूंगा। बाकी आप सब लोगों की क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। इस वीडियो में इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।